नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल के ऊपर पहली बार पधारे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान यूनिवर्सिटी में आज तेरहवें दिन भी धरना प्रदर्शन जारी है। वहीं नोनी सबलानिया की तबीयत है वो ज़्यादा ख़राब हो गई है। सीएम आज इसके ऊपर निर्णय लेंगे और फर्स्ट ग्रेड वालों को आज मिल सकती है खुशखबरी। तो दोस्तों, आपके लिए बहुत बड़ी खबर है। तो दोस्तों, देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। जी हाँ दोस्तों, जयपुर स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा स्थगित करवाने की मांग। एक दिव्यांग अभ्यर्थी नोनी सबलानिया की ज़्यादा बिगड़ी तबीयत। असलम चोपदार और ईरा बोस की भी स्वास्थ्य में हुई है गिरावट। आज सुबह कलेक्टर ने भी अस्पताल में जाकर तीन अभ्यर्थियों से की है वार्ता। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि जयपुर कलेक्टर जोगाराम ने इन तीनों अभ्यर्थियों से मुलाकात की है और कहा है कि जल्द ही इसका समाधान कर लिया जाएगा। और नोनी सबलानिया का कहना है कि जब तक मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री मेरे पास नहीं आते हैं तब तक मैं खाना पीना नहीं करूंगी और आयोग अपना फ्रेश नोट जारी करेगा तब ही मैं अनशन तोड़ूंगी। तो दोस्तों, देख रहे हैं कि एक दिव्यांग अभ्यर्थी आपके लिए इतना कुछ कर रही है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 को निश्चित तौर पर बढ़ाया जाएगा, साथ ही ये परीक्षा जुलाई 2020 में ही होगी। तो दोस्तों, ये तो थी स्कूल व्याख्याता भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट जो आपके लिए जाना बेहद ज़रूरी था। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।